हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो मैं चैनल, स्माइल ओपन भी डॉक्टर पुनम कोरियन ग्लास स्कीन एक ट्रेंड बन चुका है हर कोई चाहता है, हर लड़की ये सपना देखती है कि उसकी जो स्कीन है, वो ग्लास की तरह चमकेगी इसके लिए वो कोरियन ग्लास स्कीन पाने के लिए हर चीज सोचती है, कि इसके लिए क्या क्या किया जाए कौन-कौन से कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट कराए जाए जिससे उनका चेहरा है, वो एकदम बेदाग हो, सुन्दर हो और एकदम चमकदार बने यह सिर्फ हमारे इंडिया में नहीं, बाकी और देशों में भी इसका काफी प्रचलन है क्योंकि सब लोग यह चाते है कि उनकी स्कीन है, वो सुन्दर दिखें, बेदाग दिखें और क्यों नहीं चाहे, क्योंकि हमारा जो चेहरा है, वही हमारा फेस्ट इंप्रेशन होता है अगर वो सुन्दर दिखता है, हमारा जो कॉन्फिदेंस लेवल है, वो बढ़ जाता है तो इसी रेस में कोरियन ग्लास स्कीन है बहुत सारे लोग ये सुचते हैं, कि इसके लिए बहुत सारे कोस्मेटिक ट्रिटमेंट होते हैं, वो बहुत महेंगे महेंगे होते हैं साथ ही सर्जरीज होती है, स्कीन से रिलेटेड, उनके द्वारा ही उनकी स्कीन है, वो चमकदार बन सकती है लेकिन ऐसा नहीं है आप घर के कुछ प्रोड़क्ट याने गरेलू जो आपकी रोसोय में पाए जाने वाला कुछ समान है उनकी मदद से भी आप अपने स्कीन को एकदम शिशे की तरह चमका सकते हो मैं आपको इस वीडियो में सरफ एक फेस्पेक बनाना बताऊंगी जो आप घरेलू घर की रोसोय में पाए जाने वाले कुछ चीजों के द्वारा है और आप यकीन कीजिए कि ये जो फेस्पेक है इसको लगाने के बाद आप खुद मानोगी कि हमें कहीं जाने के ज़रत नही है सिर्फ इसके इस्तेमाल से भी हमारी स्कीन है वो चमकदार बन सकती है और ग्लास की तरह चमक सकती है साथ ही में आपको थोड़ा सा जो कोरियन की जो लड़किया होती है क्या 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 रूटीन फोलो करती है उनके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी दूंगी ता सब्सक्राइब कर लिए बेल आगन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा कि आपको मेरे न्यू वीडियो की नौटिफिकेशन्स मिलती रहे अब शुरू करते हैं आज का टॉपिक कोरियन ग्लास स्कीन पाने के लिए क्या क्या किया जाए उससे पहली यह जानते हैं क्या आपने कभी सोचा है कि अपनी जो बॉच में ज कि इसकीन है वो कितनी प्यoti है कितने सुंदर हती है बिलकुल बेदाग होती है और एकदुम चमक्दार होती है लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे हमारी स्कीन है वह खराब होती जाती है। और वो मोस्ली क्यों होते हैं उसका में रिजन होता है होर्मॉन्स की वज़े से जब हमारे होर्मॉन्स चेंज होते हैं तो कोई भी जेंडर हो चाहिए लड़का हो या लड़की उसमें स्कीन में सबसे ज़्यादा इफेक्ट करती है पिंपल्स निकल जाते हैं दाग धब्बे करोगे या फिर कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट जिन में बहुत सारा केमिकल होते हैं वो क्रीम्स यूज करोगे कि कैसे करके पेंबल स्थीक हो जाए और जब आप उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दोगे तब अच्छे से वह इस्तेमाल नहीं हो पाते किसमें क्या प्रोब्लम होत होता उस एज में तो क्या होता है कि कुछ भी प्रोडक्ट यूज करने के वज़े से वह धीरे-धीरे और डल होती जाती है और प्योर चीज़े करना हम बंद कर देते हैं इसके वज़े से हमारी स्कीन है वह उसमें पिग्मेंटेशन हो जाता है स्कीन लूज होने लग जाती है जाईयों की प्रॉब्लम हो जाती है और यह सब चीज़े शुरू हो जाती है तो सबसे पहले तो हम नेचरल तरीके से हम अपनी स्कीन को कैसे मेंटेन रख सकते हैं और यह जो कोरियल लोग है यह क्या करते हैं यह अपना एक रूटीन मेंटेन कर रखा है कि हमें इस तरीक करते हैं मैं उस रूटीन के बारे में भी बात करूँगी लेकिन पहले में आपको हमारे घर में मुझूद ऐसी चीज़े हैं जिनकी मदद से आप अपने स्कीन को चमका सकते हो दाग धबो रहित कर सकते हो तो वह क्या चीज़े हैं और कैसे इस्तिमाल करते हैं वह जानते है सबसे पहली जो चीज है वो है पपिता और दूसरा है शहत ये दोनों ही बहुत ही प्राकरतिक होते हैं नेचर से जुड़े होते हैं बहुत सारे पपिता के पपैया फेशेल आते हैं फ्रूट फेशल की जब बात की जाती है तो उसमें पपैया आइड करते ही है तो naturally अगर आप इसको अपने चेहरे के लिए इस्तेमाल करते हो तो आपके skin है अंदर से नरिश करता है और आपके skin में एक natural glow create करता है तो पपीता बहुत फाइदे मंद होता है हमारे skin के glow के लिए और दूसरा होता है शहद, शहद हमारे overall health के लिए बहुत beneficial होता है लेकिन अगर हम अपनी skin पे लगाते हैं इसको तो हमारे skin को भी वो नरिश करता है अंदर से जो हमारे pores होते हैं उनको नरिश करता है और साथ ये एकदम natural glow हमारे skin को देता है अब इनको इस्तेमाल कैसे करना है इनका हमें एक face pack बना के अपने चहरे पे लगा के इस्तेमाल करना होता है अब face pack कैसे बनाए वो जानते है आपको क्या करना है पपी ते को एकदम मेस कर लेना है अच्छे से उसका cream करते है ना वेसे एकदम अच्छे से मेस कर लिजे आपको grind करने की जरूतनी आप चाहो तो हाथ से मेस कर सकते हो जब आप पी ते को अच्छे से मेस कर लोगे तो उसके अंदर आपको एक चमाश शहद एड करना है और फिर इसको एक अच्छा सा mixer बना लीजिए अच्छे से मतलब फेंट लीजिए और अच्छे से कुछ देर तक mix कर लिए ताकि वो दोनों जो ingredient होते हैं वो अच्छे से mix हो जाए जब वो दोनों mix हो जाएंगे तब आपको उसमें हलकी सी हल्दी एक चुटकी हल्दी उसमें add कर देना है और उसको भी थोड़ा सा mix कर लेना है फिर क्या करना है अपने चेहरे पे चेहरा एकदम clean होना चाहिए मतलब पहले आप face wash से किसी से भी अपने चेहरे को एकदम साफ कर लीजिए दो लीजिए उस पर कोई भी जैसे डस्ट वगेरा लगी होई नहीं होनी चाहिए और अच्छे से dry होना चाहिए ड्राइ होने के बाद आप अपने चेहरे पे वह जो फेस पेक है उसको apply कीजिए अपने आंखों की नीचे से थोड़ा सा dark circle है तो आप अपने आंखों की नीचे भी ले सकते हो कोई बड़ी प्रब्लम नहीं इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला आपकी स्किन पे तो आप पूरे overall अपने चेहरे पे उसको apply करके कम से कम 15-20 मिनट तक छोड़ना है उसको dry होने दीजिए जैसे आप नॉर्मली बाहर से जो Facebook लेकर आते हो वैसे इसब्सकातब्स नर्म PHIL का पूरे जो इसको नारियल का तेल होता है तो वह तेल लेके मिल जए अगर आप नारेयल नहीं मिलता तो कोई भी M altro Office अक्ज़े आसकते हो बिले के हो इसको अपने चेहरे पे अच्छे से मासाज draw दो या तीर मेंट तक और फिर ओवरनाइट छोड़ दीजी ऐसा अगर आप हपते में तीन बार करते हो तो आप देखो कि एक हपते में ही आपकी स्कीन है वो एकदम चमकने लग जाएगी कोई भी दाग दब्बे आपकी स्कीन के वो धिरी दर एकदम लाइट हो जाएगे और एक अलग ही निखार आपके चेहरे पर दिखना शुरू हो जाएगा लेकिन आपको इसको कंटिनेशन में करना है ऐसा नहीं कि एक हपते तो आपने किया दूसरे हपती है कि आप उसको छोड़ दो अगर आपके स्कीन पे दाग धब्बे की प्रॉब्लम है एकने की प्रॉब आपके चेहरे में अलग से निखार आना शुरू हो जाएगा लेकिन अगर आपके हलके दाग धब्बे हैं हलकी से कुछ आपको उसरफ ग्लोइंग चाहिए अपनी स्कीन को फ्लॉलेज चाहिए ग्लोइंग चाहिए तो वन वीक के अंदर ही आपकी स्कीन है वह एकदम नेश proportion tomorrow के से कोरियन अब यह जाते हैं कि वो कौन से routine है वो क्यों सा routine है जो फोलो करते है जिनके मादिन से उनकी इस तरीके से चमकती है आपको क्या करना है उन ही की तरह है regular अपनी life में वह उरूटीन है वह फोलो करना है सबसे पहले उस क्या करते है अपनी स्किन को हमेशा जब भी आप कोई भी प्राड़क्ट यूज करते हो मालो आपने को क्रीम फेश पाउडर या कुछ भी मालो कम्पाउंड या कुछ भी यूज के अपनी चेहरे के लिए मैकप के लिए तो आपको वो मैकप को कभी छोड़ना नहीं आपनी स्किन अच्छे से क्लीन करके ही आपको रखना है आपको ओवरनाइट कभी भी मेकप लगा के नहीं रखना होता है मेकप को अच्छे से निकाल के ही सोना है दूसरा है सुबह जब आप उठते हो तो आप मतलब हपते में तीन बार आप नॉर्मली एक्सफोलेट कीजिए अपने स्केन को यानि स्क्रब कीजिए अगर आप बाहर से स्क्रब नहीं करना चाहते तो नेच्रल तरीके से घर पे भी आप स्क्रब बना सकते हो आप चिनी और नारियल तेल की मदद से उनको मिक्स करके से स्क्रब बना सकते हो और उस स्क्रब को भी आप कर सकते हो या फिर मार्के इफेलेबल स्क्रेग लेएक्स一 awareness करसा को आपको हपते में अपने स्कीन को एक्स स्क्रब कर न चाहिए वह लोग भी ऐसा ही करते हैं ताकि कि चलोती है वह मतलब निकल जाए और new skin है वह दिखना उसको नरिश्मेंट मिलें तीसरा जो है वो टॉनिंग अपने स्कीन को हमेशाथ टॉनर से टॉन करना एकलана आप चाहे को अथिते हो तो चाहे को जहें तो बिलाब जल काल कर सकते हो तो तो मार्केट में मुष्लीं को तो बहुत बार मैंने देखा है कि लोगों को स्कृब करने का बोल देते हैं तो बहुत हार्ड ली अपने चहरे को रगड़ना शुरू कर देते हैं ऐसा आपको नहीं करना है हलके हलके हाथों से stop picking कि आपकी skin बहुत soft होती है तो उसको बहुत ज़्यादा जोर लगाने की जूरत नहीं है तो इन चिजोंग की मदद से आप अपने स्कीन को सुन्दर और glowing बना सकते हो flawless बना सकते हो Korean जो glass किन का आपका सपना है वह आप पास सकते हो तो यह है आज का हमारा टॉपिक अगर आप लोगों को मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो प्ली चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू